मेरे कुछ सब्सक्राइबर्स के रिपीटेड और सिमिलर सवाल आ रहे थे, अगर आपका भी सवाल यही है तो आज का रेमेडी आपके लिए हेल्पफुल है। सबसे पहला क्वेश्चन ये था कि हेयर फॉल कैसे कंट्रोल होगा। दूसरा क्वेश्चन ये था कि मेरा स्कैल्प खाली हो रहा है, हेयर ग्रोथ कैसे होगा। तीसरा सवाल ये था बाल बहुत ज्यादा ड्राई होते जा रहे हैं और जब भी मैं बालों पे कंघी करती हूँ ना तो ड्राइनेस की वजह से बहुत सारे बाल झड़ते हैं और स्प्लिट एंड का प्रॉब्लम है। तो ये जो सारी प्रॉब्लम है, अगर सिमिलर प्रॉब्लम आप भी फेस कर रहे हो ना तो ये वीडियो आप देख सकते हो। इसमें जो रेमेडी मैं आप लोगों को दिखाने वाली हूँ ये रेमेडी आप ट्राई कर सकते हो। तो चलिए शुरू करते हैं गाइज आज का और एक हेयर केयर का video. Hello everyone, welcome to my channel Shinny Roops. मेरा नाम रूपा है, स्वागत है आप लोगों का। यहाँ पे मैं skin care, hair care, makeup और प्रोडक्ट रिव्यूज के बहुत सारे वीडियोस अपलोड करती हूँ। अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे सब्सक्राइब बटन है, उसको प्रेस करके आप इस चैनल के सब्सक्राइबर बन सकते हो। इस हेयर मास्क को बनाने के लिए सबसे पहला इंग्रेडिएंट मैं यहाँ पे ले रही हूँ लाल गुड़हल के फूल। और यहाँ पे मैंने दो ही लाल गुड़हल के फूल लिए हैं और आपको भी बस दो तीन ही लेना है, ज्यादा नहीं लेना है। हमें सिर्फ इसके पंखुड़ियां ही लेने हैं और कुछ नहीं चाहिए। और लेके इसको अच्छे से धो लीजिए। धोने के बाद इसको आपको अच्छे से स्मैश करना है। पानी के साथ मिला के स्मैश करने के बाद एक टाइम के बाद आप देखोगे पानी का रंग एकदम लाल हो जाएगा। तो उस टाइम पे ये जो हिबिस्कस के ये जो पेटल्स हैं इनको आपको सेपरेट कर देना है पानी से और ये वाला पानी ही आपको लेना है। अब इस पानी में आप मिलाओ पेपरमिंट एसेंशियल ऑयल। गाइस मैं फिलहाल पेपरमिंट एसेंशियल ऑयल इस्तेमाल कर रही हूँ, तो मैं यहाँ पे पेपरमिंट एसेंशियल ऑयल ले रही हूँ। आपके पास जो भी एसेंशियल ऑयल है आप ले सकते हो। आ, पे अगर आपके पास लेमन ग्रास एसेंशियल ऑयल है उसको ले सकते हो, रोजमेरी एसेंशियल ऑयल है उसको ले सकते हो, लैवेंडर एसेंशियल ऑयल है उसको ले सकते हो, यंग यंग है, जोजोबा है, जो भी है उसको ले सकते हो। और इसका सिर्फ दो ड्रॉप आपको लेना है और इसके साथ अच्छे से मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद इसके साथ आपको मिलाना है हिबिस्कस का पाउडर। तो यहाँ पे मैंने एक चम्मच हिबिस्कस का पाउडर लिया है। मेरे उन व्यूअर्स के लिए है जिनको फ्रेश चीजें एकदम नहीं मिलते हैं। तो इसके साथ एक चम्मच हिबिस्कस का पाउडर मैंने मिलाया है और और एक इंग्रेडिएंट मैंने इसके साथ मिलाया है वो है एक चम्मच ब्राह्मी का पाउडर। और इसके साथ मैं और एक इंग्रेडिएंट मिला रही हूँ वो है एक चम्मच भृंगराज का पाउडर। इन सारी चीजों को आपको अच्छे से मिक्स करना है। कंसिस्टेंसी आप यहाँ पे देख सकते हो, ज्यादा गाढ़ा नहीं होगा, ज्यादा पतला नहीं होगा। अब मिक्स करने के बाद इसको आपको तीन घंटा ढक के रख देना है। तीन घंटे बाद आपको इसको सबसे पहले अपने स्कैल्प में अच्छे से लगाना है, क्योंकि बालों की जो जड़ें हैं वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जड़ें मजबूत रहेंगी तो ही आपके बाल आपके सर पे रहेंगे।
तो जड़ों को मजबूत करने के लिए सबसे पहले इसको आपको पूरे स्कैल्प में अच्छे से लगाना है और उसके बाद जो बचेगा वो आप अपने बालों में अच्छे से लगा लीजिए। लगाने के बाद आपको थर्टी मिनट्स वेट करना है। तीस मिनट बाद आप इसको शैम्पू से धो दीजिए। इसको आप बेहतर रिजल्ट पाने के लिए महीने में दो बार ट्राई कर सकते हो। अब मैं यहाँ पे दूसरी चीज आपको बताने वाली हूँ, वो है इसी का हेयर लोशन। अगर हेयर पैक लगाना आपको अच्छा नहीं लगता है, अगर हेयर पैक लगाने से आपके बहुत ज्यादा हेयर फॉल होते हैं, उस केस में आप इसका हेयर लोशन तैयार करके भी अपने बालों में लगा सकते हो। सेम ही इफेक्ट मिलेगा, सेम रिजल्ट मिलेगा। तो कैसे करेंगे, आपको हिबिस्कस के जो पेटल्स हैं उनको लेकर पानी के साथ स्मैश करके वो वाला पानी सबसे पहले लेना है। उसके साथ दो ड्रॉप एसेंशियल ऑयल का मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद आप भृंगराज का जो पत्ता है, फ्रेश भृंगराज के पत्ते, उसके साथ फ्रेश ब्राह्मी के पत्ते ले लीजिए, अच्छे से पीस लीजिए। पीस के उसका रस निकाल के सिलबट्टे पे आपको पीसना है, मिक्सी में ही पीसना है और पानी एकदम इस्तेमाल नहीं करना है। पीसने के बाद इसका एक रस निकलेगा, वो रस इस पानी के साथ आप ऐड कर लीजिए और इसको आप फ्रीज में रख दीजिए। आप इसको हर दिन अपने बालों पे और स्कैल्प में लगा सकते हो। इससे आपका हेयर फॉल कंट्रोल हो जाएगा और आपके स्कैल्प में छोटे छोटे बेबी हेयर आने शुरू हो जाएंगे। ये उन लोगों के लिए है जो अपने बालों में किसी भी तरीके का hair oil, hair mask, hair pack का इस्तेमाल नहीं कर पाते हैं, वो इसको एज अ हेयर लोशन इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोनों प्रोसेस मैंने आप लोगों को बता दिया। इनमें से जो प्रोसेस आपको इजी लगता है ना, आप उसी प्रोसेस को फॉलो कीजिए और इसको आप अपने बालों में लगाइए। सो गाइज, ये था मेरा आज का वीडियो और आज के वीडियो में मैंने आप सब लोगों के साथ बहुत ही कमाल का और इफेक्टिव रेमेडी शेयर किया है। इसको आप जरूर ट्राई कीजिए। आप लोगों से मैं एक रिक्वेस्ट करूंगी, आप में से किसी ने कभी भी मेरा कोई रेमेडी ट्राई किया है तो डेफिनेटली कमेंट बॉक्स में आप मुझे बताइए कौन सा रेमेडी आपने ट्राई किया है, कब किया था, मैं जानना चाहूंगी, मुझे अच्छा लगेगा जान के। तो आज के लिए बस इतना ही। बहुत जल्दी और एक वीडियो लेकर मैं फिर से हाजिर होंगी। तब तक के लिए खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, अपना अपने स्किन का और अपने बालों का ख्याल रखिए and do watch my videos. Thank you for watching guys, bye bye.